Hello and welcome guys, स्वागत है आपका हमारे चैनल इंडिया ओएफटी में ऑनलाइन फ्री टीचिंग, जहां पर आप सीखते हैं बेसिक गणित, basic mathematics, accountancy, English, Hindi, Sanskrit etcetera. सारे सब्जेक्ट में अकेले कवर करवाता हूं। आज आप क्या सीखेंगे? आज आप सीखेंगे इंग्लिश के grammar, इंग्लिश के नियम। आज आप tense सीखेंगे, voice सीखेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप कॉलेज में हैं, अगर आप स्कूल में हैं, अगर आप कॉम्पिटिशन एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं, तो आपके एग्जाम में इंग्लिश के ऐसे प्रश्न आएंगे, voice के इतने सारे प्रश्न आएंगे, tense से रिलेटेड प्रश्न आते हैं, जो कहां पर हेल्पिंग वर्ब लगेगा, कहां पर मेन वर्ब लगेगा, क्या voice चेंज करेंगे, कैसे होता है, ये सारे डाउट आपको हमेशा बने रहते हैं। चाहे आप ऑनलाइन क्लासेस देख लें, चाहे आप ट्यूशन कर लें, आपके डाउट बने ही रहते हैं। एग्जाम में कितना भी पढ़ने के बाद आपसे प्रश्न गलत हो ही जाते हैं, आप डाउट में ही रहते हैं। तो ऐसा क्या बताया जाए, ऐसा क्या सिखाया जाए जिसको सीखने के बाद आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएं, एग्जाम के हर प्रश्न आपसे बने। ठीक है, तो आज का क्लास इतना जबरदस्त होने वाला है, ऐसा क्लास होने वाला है जो आपने इससे पहले कहीं नहीं देखा होगा। तो बेसिक से बने रहिए, मतलब शुरू से बने रहिए, बिना स्किप करे वीडियो को देखिए। अगर आपको लगता है कि आपको tense आता है, voice आता है, एक्सेट्रा, ये सब नियम आते हैं, कोई बात नहीं, थोड़ा देर बाद मैं आपको एक प्रश्न दूंगा। अगर आपको लगता है कि आपको आ जाता है तो आपको उसको बना करके दिखाना है, ठीक है। और अगर नहीं बनता, अगर आपका आंसर गलत हो जाता है, तो आपको वीडियो को पूरा ध्यान से देखना पड़ेगा। तो जो बच्चे नए हैं आपके लिए शुरू से मैं बताऊंगा कि tense कैसे बनाते हैं, tense की शुरुआत क्या होती है, उसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं, फिर कैसे हम voice में जाते हैं, आपको शुरू से पूरा ज्ञान मिलेगा। जिन बच्चों को लगता है कि हमें बहुत कुछ पता है, अच्छी बात है, पर आज आपको एडवांस लेवल की जानकारी मिलेगी, तो वीडियो में ध्यान से बने रहिए। और एक चैलेंज है, इस वीडियो को अगर आप देख लेते हैं ना, तो ऐसी आपको जानकारी मिलेगी, इतने सारे प्रश्न आप बना पाएंगे जो जानकारी आपको कहीं नहीं मिला होगा। और अगर आपको ऐसा लगा कि तो हमें पहले से पता था, इसमें नया क्या था, तो आज के बाद मेरी वीडियो को मत देखिएगा। लेकिन आपको लगेगा कि कुछ नया सीखने को मिला, आज कुछ नया पता चला जो हमें नहीं पता था, तो फिर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने सभी दोस्तों को शेयर कीजिएगा। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी की। तो क्या क्या पढ़ेंगे, मैंने क्या क्या लिखा है, सब्जेक्ट, वर्ब, tense और voice. ठीक है, ये चारों चीज आज कवर करेंगे। एक्स्ट्रा और चीजें ऐड हो सकती हैं, शुरू से एकदम बेसिक से, बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले अगर आप tense में आते हैं, किस में आते हैं, tense में, तो tense कहता क्या है, ठीक है। अच्छा, एक बात बता दूं, बिना tense के voice नहीं होता, क्योंकि voice कैसे होगा, tense के ही tense के ही जो शब्द होंगे, जो वाक्य होंगे, उसको आप बदलोगे voice में, तो बिना tense के voice नहीं होता। अब tense जरूरी है, सबसे पहले तो पता चल गया tense जरूरी है। तो tense होता क्या है, तो tense जनरली हमें यह बताया जाता है स्कूल टाइम से कि एक सब्जेक्ट होता है, एक उसका वर्ब होता है और एक ऑब्जेक्ट होता है या उसका अदर वर्ड होता है, ठीक है।
ये मुख्य चीजें होती हैं। ठीक, अब आपको कुछ लोगों को लगता होगा कि सब्जेक्ट के साथ हेल्पिंग वर्ब भी होता है, फिर वर्ब होता है, फिर ऑब्जेक्ट होता है या अदर वर्ड होते हैं। ये दोनों ही सही हैं, गलत नहीं है। तो tense बनाने के लिए आपको स्ट्रक्चर दिया जाता है। स्ट्रक्चर मतलब नियम, ठीक है। जो बच्चे शुरू से अटेंड कर रहे हैं सुनिए, tense बनता है एक नियम से, एक सूत्र से। अब सूत्र है ये, सब्जेक्ट होना चाहिए, वर्ब होना चाहिए, ऑब्जेक्ट होना चाहिए, अदर वर्ड होना चाहिए। अब मैंने सभी को इंग्लिश में बोला, हिंदी क्या है? सब्जेक्ट को सबसे पहले जानते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले फोकस करते हैं सब्जेक्ट पे। तो देखिए मैंने अलग से लिखा है, सब्जेक्ट क्या होता है? सब्जेक्ट कर्ता होता है। क्या होता है? कर्ता, मतलब काम करने वाला। क्या कह सकते हैं? काम करने वाला। सब्जेक्ट वह होता है जो काम करता है, काम करने वाला। तो क्या सब्जेक्ट सिर्फ काम करने वाला होगा? नहीं, सब्जेक्ट और भी होते हैं। क्या होते हैं? तो सब्जेक्ट नाउन होता है। नाउन मतलब कोई भी नाउन का नाम आपको पता होना चाहिए। नाउन क्या होता है? कोई भी नाम, वस्तु, जगह, पदार्थ, सब नाउन होते हैं। ठीक, कर्ता तो समझ गया, काम करने वाला, मैं पढ़ रहा हूं, मैं पढ़ा रहा हूं, आप देख रहे हैं, ठीक है, मम्मी खाना बना रही है, ये सब हो गए सब्जेक्ट, करने वाले, कर्ता। अब सब्जेक्ट क्या यही होते हैं? नहीं, सब्जेक्ट और भी हैं। क्या? दुनिया का हर वो चीज जो आपको अपनी आंखों से दिखाई देता है, आपकी आंखों से जो आपको दिखाई देता है, जिनके नाम है वो सब सब्जेक्ट हैं। जैसे वो आसमान भी सब्जेक्ट है, आप मुझे देख रहे हैं मैं भी सब्जेक्ट हूँ, मोबाइल को देख रहे हैं वो भी सब्जेक्ट है, पेड़ पौधे हवा, जो भी चीज जिसका आप नाम जानते हैं वो सब सब्जेक्ट है। क्या है वो सब सब्जेक्ट है? अलमारी, बोर्ड, पेन, ये सब सब्जेक्ट है। ये कपड़ा, ये मैं, सब सब्जेक्ट है। जिसका नाम है वो सब सब्जेक्ट है। ठीक है, तो दिल्ली बोलो, शहर बोलो, आम बोलो, फल बोलो, जो भी बोलो, सब सब्जेक्ट है। तो ये दो चीजें पता चल गई। अब इसके आधार पे और क्या जानना है? तो भाई सब्जेक्ट कर्ता होता है और नाउन होता है, दोनों ही सब्जेक्ट होते हैं। तो सब्जेक्ट की खासियत क्या है? सब्जेक्ट जिंदा भी होता है, सब्जेक्ट मुर्दा भी होता है। ठीक है, देखिए जब मैं बात करता हूं कि मैं राम आम खाता है, मैंने क्या बोला? राम आम खाता है। राम एक जिंदा व्यक्ति है और आम को वो खुद खाएगा। ठीक है, तो जब मैंने राम के बारे में बात की तो वो जीवित है, तो हम उसको लिविंग कहेंगे। क्या कहेंगे? लिविंग। जो जीवित है उसको लिविंग कहते हैं। क्लियर? मैं जब कहता हूं कि आम राम के द्वारा खाया जाता है, अब मैंने पहली बात कही आम, आम राम के द्वारा खाया जाता है, तो आम सब्जेक्ट है। क्या सब्जेक्ट है? आम। क्या आम में जान है? क्या ऑटोमेटिक आम राम के मुंह में घुस जाएगा? नहीं, राम उसको खाएगा। तो देखिए काम कोई और कर रहा है और उसमें जान भी नहीं है, तो जिसमें जान ना हो उसको हम निर्जीव कहते हैं। क्या कहते हैं? निर्जीव कहते हैं, तो उसको नॉन लिविंग कहेंगे। क्या कहेंगे? Non living. ये जीवित है वो लिविंग, और जो निर्जीव है वो नॉन लिविंग। क्लियर? अब नीचे में मैंने डुअर और नॉन डुअर लिखा है, इसका मतलब क्या होता है? तो ध्यान दीजिए, जो जिंदा होगा वो अपना काम खुद करेगा। मैं एक व्यक्ति हूं और मैं पढ़ा रहा हूं, तो अपना काम मैं खुद कर रहा हूं, मैं सब्जेक्ट हूं, ठीक है। आप देख रहे हैं तो आप हो गए सब्जेक्ट, आप क्या कर रहे हैं, देख रहे हैं, तो देखने का काम आपके द्वारा हो रहा है, तो आप जिंदा भी हैं और आप काम भी कर रहे हैं। तो जो जीवित हो और जो काम भी करें, तो जीवित हो मतलब लिविंग हो, और जो खुद काम करेगा मतलब डूअर हो, ठीक है। तो जो जीवित होता है और अपना काम खुद करता है उसी को हम tense कहते हैं। Active voice का मतलब ये होता है, एक्टिव है मतलब काम चल रहा है और वो खुद कर रहा है, इसको हम बोलेंगे tense, ठीक। दूसरा, जो निर्जीव होता है वो अपना काम खुद नहीं कर पाएगा। क्या ये पेन का ढक्कन अपने ही आप खुल जाएगा? नहीं। तो पेन का ढक्कन खुल गया, पेन निर्जीव है, काम इसने नहीं किया, मैंने किया। तो जो निर्जीव होता है वो अपना काम खुद नहीं कर सकते, कोई और करेगा, तो इसको हम बोलते हैं नॉन डूअर। जब काम करने वाला कोई और हो, काम कोई और करे तो उसको डूअर कहेंगे, नॉन डूअर। क्या कहेंगे? Non doer. तो जब सब्जेक्ट निर्जीव हो, काम कोई और करे, तो हम उसको बोलते हैं passive voice. क्या बोलते हैं? Passive voice. Clear? ये कुछ बेसिक चीजें पता चली, इसमें भी और डिटेल बाकी है, इस पे आएंगे, पर अभी ऊपर चलिए। सब्जेक्ट का ये दो मुख्य पार्ट पता चला, निर्जीव, सजीव, ठीक है। सब्जेक्ट क्या क्या होते हैं ये आपको पता चल गया। अब आप जान लीजिए कि सब्जेक्ट को दो तरह से डिवाइड किया गया है, एक सिंगुलर, एक प्लूरल, ठीक है। अब सिंगुलर प्लूरल क्या है, तो मैंने हिंदी में लिखा है सिंगुलर मतलब एक, प्लूरल मतलब बहुत सारे, ठीक है। अब जब हम कहते हैं वह लड़की, वह लड़की बहुत अच्छी है, वह लड़की अच्छी पढ़ती है, या वह लड़का बहुत अच्छा खेलता है, वह लड़का अच्छा है, तो मैं किसी एक ही लड़की या एक ही लड़के के बारे में बात कर रहा हूँ, वह लड़की या वह लड़का, तो वो एक हो गए, उसको हम सिंगुलर कहेंगे। जब मैं कहता हूँ राम बहुत अच्छा लड़का है, सीता बहुत अच्छी लड़की है, तो मैंने किसी एक पर्सन के बारे में बात किया, सीता या फिर राम, तो ये लोग भी जिसका हम नाम ले दें वो भी क्या होते हैं, सिंगुलर होते हैं, ठीक। ये हो गई। दूसरा, प्लूरल में क्या आते हैं, जो बहुत सारे हैं। जब मैं कहता हूं कि हम पढ़ रहे हैं, तो हम में जरूरी है कि मैं हूं, दो हो सकते हैं, दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं। आज अगर दस बच्चे देख रहे हैं तो दस बच्चे हम में आ गए। आज कल अगर इस वीडियो को एक लाख लोग देखेंगे तो एक लाख इस श्रेणी में आएंगे। तो हम पढ़ रहे हैं, बहुत सारे हो गए, इसलिए वी, हमको इंग्लिश में वी कहेंगे और वो भी प्लूरल होता है, ठीक है। तुम कैसे हुआ, तुम तो मतलब एक एक जने से बात हुआ, तुम, तो तुम का मतलब हमेशा एक नहीं होता। जब एक टीचर क्लास में आते हैं और बच्चे हल्ला कर रहे हैं तो हम क्या कहेंगे, ठीक है, एक टीचर क्या कहेगा, तुम सभी बहुत शैतान हो, तुम बहुत हल्ला करते हो। तो क्या वो किसी एक व्यक्ति को कहा? नहीं, मतलब एक बच्चे को कहा नहीं, उन्होंने सबको कहा। आप सभी का स्वागत है जब मैं कहता हूं तो मैं किसी एक के नहीं कहता, सबको स्वागत करता हूं। तो आप समझ लीजिए जब आप कहते हैं, आप तुम कहते हैं, तो वहाँ एक नहीं बहुत सारे होते हैं, तो तुम या आपको आप यू कहेंगे और वो प्लूरल में आता है क्योंकि उसमें बहुत सारे लोग हैं, ठीक। जब हम कहते हैं वे, वे लोग आ रहे हैं, उनकी डांस की टोली आ रही है, उनकी टीम आ रही है, वे आ रहे हैं, तो वे मतलब ये बहुत सारे बच्चे आ रहे हैं, बहुत सारे, तो दे, दे को भी हम क्या कहेंगे, प्लूरल कहेंगे। क्लियर है। अब ये तो कुछ हो गई मुख्य बातें कि सब्जेक्ट क्या क्या होते हैं, क्या सिंगुलर क्या प्लूरल। अब आपको पता चल गया, एक मतलब सिंगुलर, बहुत सारे मतलब प्लूरल, ठीक है। निर्जीव सजीव ये भी पता चल गया, ठीक। तो सब्जेक्ट का थोड़ा ज्ञान आपको मिल गया, अब आप जान गए कि सब्जेक्ट क्या होता है, क्लियर है। चलिए अब आते हैं हमारे हेल्पिंग वर्ब पे और वर्ब पे। तो इस वर्ब में दोनों चीज शामिल है, हेल्पिंग वर्ब अब वर्ब, ठीक है। तो सेकंड चीज है हमारा वर्ब। तो अब ध्यान दीजिए, वर्ब को समझते हैं कि वर्ब क्या होता है। वर्ब वर्ब को दो तरह से हमने डिवाइड किया, ठीक है। आपको पता होना चाहिए वर्ब दो तरह के होते हैं, एक एक्सिलरी वर्ब और एक मेन वर्ब। दो ही वर्ब होते हैं, एक्सिलरी वर्ब और मेन वर्ब। अब मेन वर्ब क्या है, तो मेन वर्ब बहुत सारे हैं, पूरा डिक्शनरी आप छान लेंगे फिर भी वर्ब खत्म नहीं होगा, वो बहुत ज़्यादा है। तो मेन वर्ब की संख्या बहुत ज़्यादा है, ठीक है। अब कम क्या है, छोटा क्या है, तो जो एक्सिलरी वर्ब होता है वो बहुत छोटा है, जो कि मैंने लिखा संख्या कि एक्सिलरी वर्ब की संख्या चौबीस है, मात्र चौबीस है। तो पहले उसको जान लें जो बहुत कम है, ठीक है, फिर जो बचा वो सब मेन वर्ब हो जाएगा। तो पहले ये जान लेते हैं कि छोटे वर्ब क्या है, कम वर्ब क्या है। तो जो एक्सिलरी वर्ब है वो तीन तरह से डिवाइड है, कुल संख्या उनकी चौबीस है पर वो तीन तरह से डिवाइड है। पहला, पहले में ग्यारह एक्सिलरी वर्ब है, सेकेंड में दस एक्सिलरी वर्ब है, थर्ड में तीन एक्सिलरी वर्ब है, ठीक है। अब ये हो जाते हैं हेल्पिंग वर्ब जो tense से रिलेटेड होते हैं, ये हो जाते हैं मॉडल्स के, ठीक है, ये हो जाते हैं आवश्यकता और नीड्स के, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, अब मैं आपको बताता हूं। तो ग्यारह क्या क्या होते हैं, तो is, am, are, was, were, have, has, had, do, does, did, ये आपको tense में ही मिलेंगे। तो ये सब होते हैं एक्सिलरी वर्ब, ठीक। अब मैंने यहाँ will shall नहीं लिखा, क्यों नहीं लिखा? अब tense में आपको will shall दिखता है, परंतु आपको पता होना चाहिए, आज से पहले आपको पता नहीं था, विल और शैल tense में नहीं आते, वो मॉडल्स होते हैं। क्या होते हैं? वो मॉडल्स होते हैं। तो मॉडल्स की संख्या दस होती है, will, shall, can, could, may, might, would, should, ought to, must, ठीक है। तो आप कहेंगे कि एक्सिलरी वर्ब में दस क्या रहते हैं, मॉडल्स के हेल्पिंग वर्ब रहते हैं, एक्सिलरी वर्ब रहते हैं। अब जो लास्ट बचा वो तीन है सिर्फ, नीड, डेयर और यूज टू। क्लियर है, समझ में आया? इतने आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट थे। अब आपने जान लिया एक्सिलरी वर्ब क्या होते हैं और उनकी संख्या कितनी है और कैसे अलग अलग है, ठीक। अब सबको अलग अलग तरह से पढ़ेंगे, पूरा tense में इसको पढ़ेंगे, मॉडल्स में इसको पढ़ेंगे, आगे जाकर उसको भी पढ़ेंगे, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अब मेन वर्ब क्या है? मेन वर्ब तो बहुत सारे हैं, पर आप उसको तीन कैटेगरी में बांट सकते हैं। क्या? A category, B category, C category. तीन कैटेगरी होती है, तीनों में आप उसको बांट सकते हैं। अब जो हमने बांटा उसमें पहला होता है, पहला ए, ए का दो होगा, पहला रेगुलर, दूसरा इर्रेगुलर, ठीक है। तो एक रेगुलर वर्ब होता है, एक इर्रेगुलर वर्ब होता है। दूसरा बी में हम बांटेंगे ट्रांजिटिव वर्ब और इनट्रांजिटिव वर्ब, दो तरह से हो गए। तीसरा सी, फाइनाइट वर्ब और इनफाइनाइट वर्ब। तो ये तीन तरह से होते हैं। अब सबका मतलब हम जानेंगे एक एक करके, पर आपको पहले वर्ब के बारे में दो मुख्य बातें पता होने होनी चाहिए थी कि ये होते हैं मेन वर्ब और ये होते हैं एक्सिलरी वर्ब। क्लियर? चलिए अब हम जानते हैं कि सबसे पहले जो मैंने ए बताया, regular verb, irregular irregular verb, ये होते क्या है। तो ऊपर मैंने फिर से वर्ब लिखा है और इस वर्ब का हिंदी मैंने लिखा है कार्य। ठीक है, कार्य, काम, काम को हम कहेंगे वर्ब। अब मैंने कुछ फॉर्म लिखे हुए हैं, तो आपको पता होना चाहिए वर्ब के कितने फॉर्म होते हैं। तो वर्ब के मुख्यतः पांच फॉर्म होते हैं, ये बताया जाता है, पर एक्चुअल में सिर्फ तीन फॉर्म है, बाकी के दो बनाए जाते हैं। तो एक्चुअल फॉर्म कितनी है? तीन फॉर्म है, वन टू थ्री। तो वर्ब का first form, second form, third form अलग अलग रहते हैं, कईयों का एक रहता है, कहीं का एक अलग, दूसरा और तीसरा सेम रहते हैं। तो आपको जानना है वो कैटेगरी प्लस नियम। तो सबसे पहले मैंने लिखा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म गो, गो का सेकेंड फॉर्म वेंट और फिर गो का थर्ड फॉर्म गॉन होता है। तो go, went, gone, first, second, third. Fourth form में I N G लगाते हैं तो गोइंग हो गया, और फाइव फॉर्म में ई एस लगाते हैं, एस लगाते हैं तो वो हो गया गोज। तो go, went, gone, going, goes. नीचे है eat, ate, eaten, eating, eats. Clear है? ये तो हो गई इसकी बात। अब नीचे मैंने लिखा है cut, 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 cutting, cuts. अब देखिए फॉर्म तो मैंने तीन लिखा है, तो पहले के दोनों में अलग अलग शब्द मिले आपको, लेकिन नीचे में देखिए तीनों तो सेम है यहाँ पर, तो ये फिर क्या हुआ, अलग कैसे हुआ? तो यही आपको जानना है। जहां पर वर्ब के फर्स्ट, सेकंड, थर्ड तीनों फॉर्म सेम होते हैं, ये इर्रेगुलर कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? इर्रेगुलर। क्योंकि अगर मैं आपको कहीं पर एक सेंटेंस में पूछूं, जैसे मैंने लिखा I cut tree, मैंने क्या बोला? I cut tree. अब मैं पूछ रहा हूं कि यहां जो मैंने कट लगाया, बताइए वो कौन सा फॉर्म है? आप नहीं बता सकते। आप अगर बोलेंगे फर्स्ट है तो मैं बोल सकता हूं मैं तो थर्ड लगाया हूं। अगर कोई मेरे को थर्ड बोलता है तो मैं बोलूंगा मैं सेकंड लगाया हूं। तो क्या आप इसमें किसी के ऊपर दावा आपत्ति कर सकते हैं? नहीं कर सकते। ठीक, तो जो इर्रेगुलर होते हैं उनके तीनों फॉर्म समान होते हैं, तो उसको हम क्या कहेंगे? इर्रेगुलर। ठीक, जिनके फर्स्ट, सेकंड, थर्ड फॉर्म अलग होते हैं, जिनको अलग अलग रूप से हम जानते हैं, पहचानते हैं, वो सब होते हैं रेगुलर वर्ब। इतना पता चला। ठीक, अब चूंकि <clears throat> अलग अलग इसके फॉर्म बने हैं फर्स्ट, सेकंड, थर्ड में, किसी में I N G लगा, किसी में एस लगा, ठीक है, तो ये ऐसा बना क्यों? तो देखिए फोर्थ और फाइव फॉर्म क्या होता है, फर्स्ट फॉर्म का ही एक अपर रूप होता है, अपडेट वर्जन होता है। फर्स्ट फॉर्म में आप I N G लगा देते हैं तो फोर्थ फॉर्म बनता है, फर्स्ट फॉर्म में आप एस या ई एस लगाते हैं तो फाइव फॉर्म बनता है। अब इनके यूजेस क्या होते हैं, ठीक है, यूजेस को भी जानना है तो अभी हम इसमें आएंगे, पर उससे पहले थोड़ा सा आपने जान लिया कि वर्ब क्या होते हैं, किस तरह से होते हैं, ठीक है। अब आप जान लीजिए कि ऑब्जेक्ट क्या होता है और अदर वर्ड क्या होता है। तो सब्जेक्ट के द्वारा किए गए काम का प्रभाव जिस पर्टिकुलर विशेष चीज पर पड़ता है उसको हम सब्जेक्ट कहेंगे, और अगर सब्जेक्ट के द्वारा किए गए काम का प्रभाव उस काम पे नहीं पड़ता तो उसको हम अदर वर्ड कहेंगे। अब जो मैंने बताया इसको आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाना पड़ेगा, तो ध्यान से देखिए। मैंने कहा ही ईट्स मैंगो, वह आम खाता है। ठीक है, मैंने क्या कहा, वो आम खाता है। तो जब वो आम को खाएगा तो आम खत्म होगा कि नहीं, आम पे प्रभाव पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा ना। मैंने कहा आप चाय पीते हो, you drink tea, चाय पियोगे तो कप में जो चाय रहेगा वो उतना ही रहेगा कि कम होते जाएगा, और एक समय बाद तो खाली होगा कि नहीं होगा, हो जाएगा। तो आपने चाय पिया, चाय खत्म हो गया। तो जब सब्जेक्ट के द्वारा किए गए काम का प्रभाव उस विशेष चीज पर पड़ जाता है तब उस विशेष विशेष चीज को आप नाम देंगे ऑब्जेक्ट या अदर वर्ड। तो प्रभाव पड़ा तो ऑब्जेक्ट, सॉरी हाँ प्रभाव पड़ा तो ऑब्जेक्ट, प्रभाव नहीं पड़ा तब आप अदर वर्ड कहेंगे। तो हम कह सकते हैं कि जो मैंगो वर्ड है यहाँ वो ऑब्जेक्ट है क्योंकि उस पर प्रभाव पड़ेगा। ठीक है, अब मैं कहता हूं ही रीड बुक, वह किताब पढ़ता है या पुस्तक पढ़ता है, तो उसके किताब और पुस्तक को पढ़ने से पुस्तक कम ज्यादा होगा क्या, ठीक है, छोटा बड़ा होगा क्या, कुछ नहीं होगा ना, उसको प्रभाव पड़ेगा ही नहीं उस पर। तो जब उस विशेष चीज पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा, then you call other word, तब उसे आप क्या कहेंगे, other word. Understand what I say? आपको समझ में आ गया होगा कि मैं क्या कहना चाहता हूं। तो अब आपको अदर वर्ड और ऑब्जेक्ट में कोई दिक्कत नहीं होगा। तो ऑब्जेक्ट वह होता है जिस पर कार्य का प्रभाव पड़े, सब्जेक्ट के द्वारा किए गए कार्य का प्रभाव पड़े वो ऑब्जेक्ट है, जिस पर ना पड़े वो अदर वर्ड है। क्लियर? तो I hope आपने इतना समझ लिया। चलिए अब आपको बेसिक यूजेस जानना है। यूजेस तो देखिए समझिए, मैंने क्या लिखा, मैंने लिखा है यूज सिंपल प्रेजेंट tense. क्या लिखा है मैंने, सिंपल प्रेजेंट tense, जिसके मैंने रूल्स लिखे हैं, दो अलग अलग डब्बे में रूल है। तो पहला रूल क्या कहता है, पहला रूल कहता है कि सब्जेक्ट अगर प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल होना चाहिए, फिर अदर वर्ड या ऑब्जेक्ट आपको लगाना है। ठीक, अब मैंने सिंगुलर और प्लूरल आपको बता दिया है। ठीक है, तो अब आपको वर्ब को भी जानना है, क्या सिंगुलर क्या प्लूरल। तो देखिए अब आपको बताता हूं, यही बता देता हूं, ये जो दो मैंने लिखा है, ठीक, मैंने लिखा है गो और गोज। क्या लिखा है, गो और गोज। तो जिनमें कुछ भी नहीं लगा होता, वर्ब का जो फर्स्ट फॉर्म होता है उसको हम प्लूरल कहेंगे। क्या कहेंगे? प्लूरल। पर जिसमें कुछ लगा हो या समझ लीजिए जो वर्ब का फाइव फॉर्म होता है उसको हम सिंगुलर कहते हैं। क्या कहते हैं? सिंगुलर। ये बात समझ में आई? तो ऐसे बहुत सारे वर्ब अभी आप फॉर्म में देखेंगे, उसके फॉर्म देख करके आप तुरंत बता सकते हैं कि वो सिंगुलर है कि प्लूरल है। बात समझ में आई? ओके। अब एग्जाम्पल के लिए मैंने लिखा गो और गोज। आपके एग्जाम में फाइंड एरर आता है, फिल इन the blank आता है, जहां पर आपको दो वर्ब दे सकते हैं या हेल्पिंग वर्ब दे सकते हैं या सब्जेक्ट को छुपा सकता है, कुछ भी what ever. अब आपको पहचानना कैसे है, तो अब आपकी गाड़ी यहाँ से स्टार्ट होती है जो एग्जाम दिलाने वाले हैं। तो पूरा बेसिक जानने के बाद अब मेन चीज़ को जानना है, तो फोकस अब ध्यान से कीजिए, बहुत ही ध्यान से। तो मैंने लिखा कुछ ऐसे सब्जेक्ट जो प्लूरल प्लूरल में होते हैं। तो प्लूरल क्या क्या होता है मैंने लिखा है, मैंने उन्हीं को उतार दिया, ठीक है। You we Ram and Shyam, मैंने क्या लिखा? You we Ram and Shyam. तो सब्जेक्ट हमेशा ये तीन ही नहीं होते, वह होते हैं जो एक से अधिक होते हैं। तो मैंने नाम क्या गैस लगाया, नेम्स। इस नेम्स का मतलब है केवल एक नहीं, बहुत सारे। जैसे मैंने लिखा राम और श्याम, ठीक है, और भी कुछ मैं नाम लिख सकता हूँ, सीता, रीता एंड मीता, जो भी। तो देखिए ये तो प्लूरल हो गया, आपको पता है, तो आपको पता होना चाहिए कि वहाँ वर्ब भी प्लूरल लगेगा। तो जैसे आपके एग्जाम में प्रश्न आया, आपने देखा कि सब्जेक्ट प्लूरल है, तो वर्ब क्या लगाएंगे? सिंगुलर है प्लूरल? प्लूरल। क्या लगाएंगे? प्लूरल। नियम पता चल गया ना, क्या है प्लूरल, ठीक। तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म भी प्लूरल है। तो आप यहां पर क्या लगाएंगे? मैंने दो खाली स्थान या दो में से एक चुनने को बोला। यू, आप स्कूल जाते हो, ठीक है, तो मैंने कहा आप स्कूल जाते हो, यू खाली स्थान टू स्कूल, क्या होगा? यू खाली स्थान टू स्कूल क्या होना चाहिए? उस खाली स्थान में आप क्या भरेंगे? You go to school. क्या बोलेंगे आप? You go to school. क्या गोज कहेंगे? नहीं, क्योंकि गोज क्या है? सिंगुलर है, और अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी क्या होना चाहिए? प्लूरल होना चाहिए। नियम पता चला ना, ठीक। तो अब आप क्या कहेंगे? You go to school, we go to school, हम स्कूल जाएंगे। राम एंड श्याम, राम और श्याम स्कूल जाएगा, तो Ram and Shyam go to school. बात समझ में आई? क्लियर। अब देखिए समझते हैं कि सिंगुलर की बारी कब आती है और वहां पर कौन सा वर्ब लगेगा। तो सिंगुलर की बारी आती है तो सब्जेक्ट अगर आपके सिंगुलर होते हैं, सब्जेक्ट अगर आपके सिंगुलर होते हैं तो वर्ब भी आपको सिंगुलर लगाना है। तो देखिए मैंने इसको बदल के लिखा है, तो अब आपको नियम पता चल गया। ये है फाइव फॉर्म, फाइव फॉर्म को हम सिंगुलर कहते हैं। तो अब से जब सब्जेक्ट आपको सिंगुलर दिखे तो वर्ब भी क्या होना चाहिए? सिंगुलर होना चाहिए। तो ही क्या है? सिंगुलर है। ही क्या है? सिंगुलर है। तो वर्ब भी क्या होना चाहिए? सिंगुलर होना चाहिए। He goes to school, तो वह स्कूल जाएगा, he goes to school. वह स्कूल जाएगी, she goes to school, ठीक है। राम स्कूल जाएगा, Ram goes to school. Go नहीं होगा, क्या होगा? गोज होगा। नियम पता चला, ठीक। अब आपको पहचानना है, मैं कुछ एग्जाम्पल दे रहा हूं, ठीक है। मैंने लिखा श्याम ठीक है, ये मैंगो है, ये श्याम है, ठीक है। आपको बताना है कि यहाँ पर इट्स आएगा या ईट आएगा। चलिए बताइए। तो सबसे पहले आप पहचानिए सब्जेक्ट को। एग्जाम पूछता है ना तो आपको एक हिंट देता है, आज आपको वो सीखना है जो आप कब कभी नहीं सीखे हैं। हिंट आपको क्या दिया? सब्जेक्ट को हिंट दिया। सब्जेक्ट को पहचानना अगर आप सीख गए कि सिंगुलर है कि प्लूरल है तो वर्ब भी एक चुटकी में लगाएंगे। तो बताइए सब्जेक्ट क्या है? सिर्फ श्याम लिखा है और सिर्फ नाम हो मतलब सिंगुलर होता है, और सिंगुलर अगर सब्जेक्ट है तो वर्ब भी क्या होगा? सिंगुलर होगा। तो सिंगुलर कौन सा है दोनों में, इट्स या it? It है, मैंने बता दिया है इट है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो जिसमें एस नहीं लगा है वो फर्स्ट फॉर्म है, तो आपको क्या लगाना है? फर्स्ट फॉर्म। तो आप लगाएंगे ईट। कैसा लगा? एक नंबर आ जाएगा, पा जाएंगे एक नंबर, बहुत बढ़िया। अब क्या वर्ब में आपको यही चीज देंगे? नहीं, यहाँ फोर फाइव फॉर्म की जगह थर्ड फॉर्म भी दे सकते हैं, सेकंड फॉर्म भी दे सकते हैं। जैसे ईट का सेकंड क्या होता है? एट होता है, तो मैं यहाँ पर ये भी देख सकता हूँ ना, एट या ईट, ये भी तो दे सकता हूँ। तो आपको पता होना चाहिए ना आपको क्या लगाना है। क्लियर है? तो अब आपसे गलती बिल्कुल नहीं होगा। चलिए अगर हम सब्जेक्ट को बदलते हैं तो देखते हैं फिर आप क्या बताते हैं। अगर मैंने श्याम की जगह श्याम एंड गीता कहा, ठीक है, go to market, sorry sorry, अरे यार <laughs> इसको मैं बता दिया भाई, ये तो गलत हो गया, मैंने गो बोल दिया, आपको दूसरा देना पड़ेगा। ठीक, श्याम एंड गीता, ये टी लिखा मैंने। अब टी के बाद मैं लिख रहा हूँ एक ड्रिंक्स लिख रहा हूँ और एक ड्रिंक लिख रहा हूँ, ठीक है। श्याम और गीता चाय पीते हैं, ठीक है। अब आपको पहचानना है क्या आएगा। श्याम और गीता जब दो लोगों का एक साथ नाम बोला जाए तो वो सिंगुलर नहीं होता, वो प्लूरल होता है। प्लूरल होता है तो वर्ब का फॉर्म भी प्लूरल होना चाहिए। दोनों में कौन सा सही है देख के बताओ, नियम लिखा हुआ है, क्या होगा? ड्रिंक्स होगा कि ड्रिंक होगा? ड्रिंक होगा। प्लूरल के साथ फर्स्ट फॉर्म लगता है, ठीक है। तो आपको ड्रिंक लिखना है, मतलब ये लिखना है। समझ में आ गया ना, पहचानना सीख गए? चलिए बहुत अच्छा, I hope अब आपसे एग्जाम में ऐसी गलती नहीं होगी। अभी ये ख़त्म नहीं हुआ, अभी और बचा है, अभी मैं आपको एक एक करके सिखा रहा हूँ, अभी हम मिक्स चीज सीखेंगे। तो ये तो हो गए आपके कुछ बेसिक नियम। अब प्रेजेंट के बाद अब आते हैं पास्ट में। पास्ट सिंपल का नियम क्या है, ठीक ठीक है। तो प्रेजेंट सिंपल का नियम है जहां पर सब्जेक्ट सिंगुलर होगा वहां पर आपको वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगाना है, मतलब वर्ब भी सिंगुलर होना चाहिए। जहाँ पर सब्जेक्ट प्लूरल है तो वहाँ पर वर्ब भी प्लूरल होना चाहिए। ये आपको नियम लिख लेना है कॉपी में, ताकि आप एक हफ्ते बाद, दो हफ्ते बाद या एक महीने बाद अगर आप रिवीजन करना चाहे तो सिर्फ इसको देख करके आपके दिमाग में नहीं आएगा, आपको नियम लिखना पड़ेगा। तो आप लिखिए क्या रूल्स। पहला रूल्स कि प्रेजेंट सिंपल का रूल है कि सब्जेक्ट अगर सिंगुलर हो तो वर्ब भी सिंगुलर होना चाहिए। दूसरा रूल, सब्जेक्ट अगर प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल होना चाहिए। क्लियर है? एग्जाम्पल के लिए थोड़ा देर पहले जो मैंने मिटाया उसको आप लिख सकते हैं अपने कॉपी में। उसके बाद दूसरा नोट, दूसरा नोट करते हैं ये सिंपल पास्ट का। सिंपल पास्ट tense में उसके जैसा कोई रूल नहीं है, तो यहां पर आपको नियम लिखना है। सिंपल पास्ट tense में सब्जेक्ट कोई भी हो, सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, no matter, doesn't matter what is subject, उसके फॉर्म से कोई मतलब नहीं है सिंगुलर है कि प्लूरल है, सबके साथ आपको वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगाना है। क्या लगाना है? वर्ब का सेकेंड फॉर्म। तो एग्जाम्पल के लिए मैंने सभी सब्जेक्ट को ले लिया, तीन अलग अलग वर्ब लिए, आपको चूज करना है इनमें से कोई एक। मैंने कहा आई गो वेंट गॉन, ठीक है, मार्केट, मैं मार्केट जाता था, सॉरी मैं बाजार जाता था, मैं बाजार जाता था, या तुम बाजार जाते थे, या वह बाजार जाता था, या ही बाजार जा, मतलब वह वह बाजार जाती थी, वे बाजार जाते थे, हम बाजार जाते थे, राम बाजार जाता था। तो देखिए सिंगुलर प्लूरल सभी शामिल है इसमें, first person, second person, third person सब शामिल है। अब आपको बताना है क्या आएगा तीनों में से, तो आपको पता होना चाहिए वर्ब का सेकेंड फॉर्म आएगा जो कि नियम कहता है, तो इन सबको आपको काट देना है, सिर्फ सेकेंड फॉर्म। तो I went market, you went market, she went market, market he market. समझ आया? तो पास्ट में आपको पता चल गया ना तो फर्स्ट फॉर्म ना तो five form, only second form, और वो भी सबके साथ। तो यहाँ आपको याद रखने की जरूरत नहीं है इसके जैसे कि सिंगुलर क्या है सब्जेक्ट में, प्लूरल क्या क्या होते हैं, तो फिर कैसे एस लगेगा, ये बिल्कुल इससे हट के है। यहाँ पर उसके जैसा कोई नियम नहीं है, तो यह काफ़ी सरल है। ओके चलिए, तो आपने अभी we one का यूज समझा, वी फाइव का यूज समझा और we to का यूज समझा। तो V five, V one, V two complete हो चुके हैं। अब आते हैं we three में। ठीक, तो इनको थोड़ा मिटाना पड़ेगा, आप इसका अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैंने नियम जो बताया उसको अच्छे से लिख लीजिए, अब आपसे एग्जाम में गलती नहीं होंगे। ठीक भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं। आ, फोर्थ फॉर्म को, ठीक है। इसको ब्रेक के बाद इसको करेंगे अंत में, क्योंकि इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की है जहां पर मैंने आपको tense बताया है, कुछ बेसिक चीज़ें बताई जिसमें आपने सिंपल पढ़ा, कंटिन्यूअस को पढ़ा, परफेक्ट को मैंने वहाँ स्टॉप किया था, पढ़ाया ही नहीं था। इस आज पार्ट टू में उसको कवर करेंगे, ठीक है। तो अगर आपने वो नहीं देखा तो थोड़ा देख लीजिए, आपको बहुत हेल्पफुल होगा और चीज़ों को समझने में आसानी होगी। तो हम पहले कंटिन्यूअस को समझते हैं, ठीक है। प्रेजेंट कंटिन्यूअस, प्रेजेंट कंटिन्यूअस के जो sentence होंगे, यहां पर आपको ध्यान रखना है, नियम यह है इनका कि सब्जेक्ट होता है, हेल्पिंग वर्ब में is M R, ठीक, वर्ब का फोर्थ फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट या अदर वर्ड, ये नियम है इनका, स्ट्रक्चर है इनका, ठीक है। तो अब चूंकि मैंने तीन हेल्पिंग वर्ब लिखी है is M R, तो आपको एक एक इसको समझना पड़ेगा या याद करना रहेगा, ठीक है। देखिए याद करने की जरूरत नहीं है, सिंपल है। जो प्लूरल है उनके साथ आपको आर लगाना है, जो सिंगुलर है उनके साथ आपको इज लगाना है, ठीक है। अब आई स्पेशल है, आई तल बदलू है, इसलिए मैंने ना तो सिंगुलर में लिखा ना तो प्लूरल में लिखा, आई तल बदलू है, ठीक है। तो उसका कई बार विशेष स्थान दिया जाता दिया जाता है किसी sentence में, तो आपको समझना है आई को विशेष जगह मिली है तो आई के साथ एम लगेगा। तो देखिए ना तो वो इसके साथ शामिल हुआ ना तो इसके साथ, अलग हो गया ना, इसलिए मैंने कहा वो नेता है, समझ लो राष्ट्रपति है वो। तो तो आई के साथ आपको स्पेशल एम लगाना है, क्या लगाना है, एम। तो नियम पता चल गया। अब अगर मैं लिखता हूं हम्म ठीक है, चलिए मैं दो sentence बनाता हूं।
ठीक, ये कुछ एग्जाम्पल हैं। आपको नियम पता चल गया कि सब्जेक्ट के तुरंत बाद हेल्पिंग वर्ब होना चाहिए, is M R होना चाहिए, वर्ब का फोर्थ फॉर्म होना चाहिए जो I N G form होता है, फिर ऑब्जेक्ट या अदर वर्ड। तो मैंने लिखा you Khalistan going to market. अब यू के बाद आपको इनमें से किसी एक का चयन करना है। अब आपको बताना है कि क्या आएगा, ठीक है, क्या आएगा। तो आपको मैंने यहाँ बताया है जो प्लूरल होते हैं उनके साथ आर आएगा। क्या आएगा? आर। तो बताइए यू क्या है? प्लूरल है, जो कि आपको यहाँ दिख जाएगा स्पष्ट रूप से प्लूरल है। तो यू अगर प्लूरल होता है तो आपको आर लगाना है, तो आप यहाँ क्या लिखेंगे? आर लिखेंगे। Is that clear? अब आपको एग्जाम में कोई दिक्कत नहीं होगा। ओके, we क्या है भाई? वी भी प्लूरल है और इनके साथ भी आपको आर लगाना है, तो आर तो पहले से लगा हुआ है। अब आपको पता है वी भी है आर भी है, तो फिर I N G होना चाहिए, ठीक है, I N G होना चाहिए। तो आप फिर यूज़ करके आ, मतलब उपयोग करेंगे गोइंग का, सिलेक्ट इसका करेंगे गोइंग का, तो आप लिखेंगे यहाँ गोइंग। ठीक, अभी कंफ्यूजन इसमें बहुत कम है, पर अभी देखिए मैं कंफ्यूजन कैसे बढ़ाऊंगा। अब धीरे धीरे देखिए हम पास्ट में आते हैं, फिर परफेक्ट में आएंगे, परफेक्ट में आपकी कहानी बदल जाएगी, तो टफ चीज़ें वहाँ से चालू होंगी। ठीक है, अब ये तो था प्रेजेंट। ठीक है, यहाँ पर सेंटेंस और भी हो सकते हैं, आई हो सकता है, खाली स्थान हो सकता है, गोइंग हो सकता है। ठीक है, यही दो ऑप्शन हो सकते हैं। तो आई के साथ तो आर आएगा नहीं, आपको एम यूज़ करना है, तो I am going to market. अगर मैंने सी लिखा है, सी खाली स्थान गोइंग टू मार्केट, तो सी के साथ इज़ आएगा, तो वहाँ ऑप्शन में is M R तीनों दिया रहेगा, तो आपको इज़ लगाना है, she is going to market. Clear? Okay, तो ये कुछ एग्जाम्पल हो गए। अब आप पास्ट को देखिए, past past continuous. Past continuous कहता है कि सिंगुलर के साथ वॉज का यूज़ कीजिए और प्लूरल के साथ वर का यूज़ कीजिए। तो आप ये कह सकते हैं कि वॉज सिंगुलर हो जाता है और वर प्लूरल हो जाता है, तो प्लूरल प्लूरल के साथ लगेगा और सिंगुलर सिंगुलर के साथ लगेगा। तो अगर मैं कहता हूँ आई खाली स्थान, सी खाली स्थान, यू खाली स्थान, ठीक है, ठीक, ऑप्शन मैंने दे दिया वॉज वर, यही दो चीज़ आपको मिलेंगे सारे एग्जाम्पल में। वॉज वर, क्या मिलेगा भाई? वॉज वर। ठीक, यही आपको एग्जाम्पल मिलेंगे वॉज वर। अब आपको बताना है कि क्या आएगा। तो देखिए पास्ट की बात हो गई तो अभी एम आर को भूल जाना है, पास्ट की बात हो रही है। तो पास्ट की बात हो रही है तो एग्जाम्पल में आपको जो हेल्पिंग वर्ब मिलेगा वो पास्ट के मिलेंगे। तो पास्ट के हेल्पिंग वर्ब देख करके आपको समझ जाना है कि ये जो है प्रश्न वो पास्ट के हैं। तो पास्ट में किसके साथ क्या लगता है तो फिर ये याद रखना है। अब ये याद हो गया तो चलिए आई के साथ वॉज लगेगा क्योंकि आई भी सिंगुलर में आता है, आई मतलब मैं, मैं मतलब सिर्फ अकेला, तो आपको यहाँ पर वॉज लगाना है, I was. She singular होता है तो उसके साथ भी वॉज लगेगा, तो she was reading, she was reading to book, ठीक है ना, रीडिंग अ बुक। अब आता है प्लूरल के साथ वर्ब, तो मैंने यू लिखा, you you plural होता है, तो अब आपको वर लगाना है, उसके साथ क्या लगाना है? वर। तो आप यहाँ पर वर लगा देंगे बिना किसी डाउट के। ठीक, अब इतने सिंपल तो एग्जाम में पूछते नहीं है, बहुत टफ टफ आता है। तो टफ क्या होता है? तो गाड़ी धीरे धीरे आगे बढ़ रही है, अभी आप चीज़ों को समझिए क्योंकि कुछ बच्चे बिल्कुल नए हैं यहाँ, अब उनको समझ में आ गया होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ठीक, तो देखिए कंटिन्यूअस में चाहे आप प्रेजेंट बनाएं, चाहे आप पास्ट बनाएं, चाहे आप फ्यूचर बनाएं, वर्ब का फोर्थ फॉर्म ही सब में लगेगा, जिसको हम I N G form बोलते हैं। क्या बोलते हैं? I N G form. इसको याद रखना है। ठीक, सबके साथ लगेगा। अब एक sentence को आप कैसे अलग अलग टुकड़ों में बांट सकते हैं मैं आपको वो भी सिखाऊंगा। ठीक है, तो चलिए अगर आप अभी हैं तो आप सीख लीजिए। जैसे मैंने लिखा मैंने लिखा I will be going to Mumbai. ठीक है, मैंने क्या लिखा? I will be going to Mumbai. अब आपको ध्यान ये रखना है कि फ्यूचर में सब्जेक्ट के साथ will be लगता है। क्या लगता है? Will be लगता है। तो अगर आपके एग्जाम में Will be को गायब कर दिया और गोइंग दिखाया जा रहा है और ऑप्शन में will be है, तो आपको will be select करना है। या सिर्फ I will यहाँ खाली स्थान है और गोइंग करके लिखा है और ऑप्शन में बहुत सारे अलग अलग चीज़ें दिए गए हैं, तो आपको बी का ही यूज़ करना है, क्योंकि ये फ्यूचर के सेंटेंस होते हैं और फ्यूचर के साथ में विल के तुरंत बाद बी होना चाहिए। ठीक है, तो आपको I will भी दिया है और ये वर्ब को गायब कर दिया है, तो आपको पता होना चाहिए वर्ब का यहाँ I N G form आएगा, तो आपको वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगाना है। ठीक है, चलिए क्लियर हो गया। अब अब हम आते हैं अपने परफेक्ट पे, मेन चीज़ पे, जिसको हमने उस वीडियो में कवर नहीं किया था, आज इसको कवर करेंगे। और उसी के साथ साथ अब हम सीखेंगे voice को। किसको सीखेंगे? voice को। अब ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो आपको ध्यान रखना है और चीज़ों को बहुत बारीकी से समझना है। ठीक, परफेक्ट क्या कहता है, तो देखिए प्रेजेंट परफेक्ट, प्रेजेंट परफेक्ट कहता है, ठीक है, अच्छा हिंदी में नहीं बताया था। कंटिन्यूअस का मतलब होता है जो काम अभी चल रहा है, जो कुछ देर पहले स्टार्ट हुआ था, कुछ देर बाद समाप्त हो जाएगा, उसकी अभी जो अवस्था है वो कंटिन्यूअस कहलाएगी, वो अभी चल रहा है। ठीक है, थोड़ी देर पहले मैंने क्लास स्टार्ट किया था, थोड़ी देर बाद मैं ख़त्म कर दूंगा, पर अभी तो क्लास चल रहा है ना, तो ये कंटिन्यूअस है। ठीक, परफेक्ट क्या होता है, जो काम कंप्लीट हो चुका है। तो मैंने पार्ट वन में tense का कुछ चीज़ पढ़ा कंप्लीट कर दिया है, तो मैं बोलूँगा मैंने tense पढ़ा लिया है, तो वो काम हो चुका है, तो वो परफेक्ट कहलाएगा। ठीक है, आप खाना खा चुके होंगे, आप नहा चुके होंगे, आपने कल स्कूल का काम ख़त्म कर लिया होगा, ये सभी चीज़ परफेक्ट होंगे। तो यहाँ पर जब प्रेजेंट बनाते हैं ना, तो रूल क्या कहता है, रूल कहता है कि सब्जेक्ट के तुरंत बाद आपको हैव या हैज़ का यूज़ करना है। किसका यूज़ करना है, हैव या हैव और हैज़ का। फिर यहाँ पर वर्ब का थर्ड फॉर्म लगता है, फिर ऑब्जेक्ट या अदर वर्ड होते हैं। तो भैया ये है इसका रूल। वर्ब का थर्ड फॉर्म जो हमने कवर नहीं किया था, अब वो हो जाएगा यहाँ। तो इसके लिए ना आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म पता होना चाहिए। तो कुछ थर्ड फॉर्म मैंने दो ठो लिखे हैं, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल आपको लेना है। तो गो का होता है गॉन, it का होता है इटन। तो जब आप ये कहेंगे कि आप खाना खा चुके हैं, तो आपको कहना है मैं खाना खा चुका हूँ, I have eaten. ठीक है, अब have has किसका साथ लगेगा, तो चलिए नियम देखिए, सिंगुलर के साथ और प्लूरल के साथ। तो सब्जेक्ट के ऊपर डिपेंड करता है सब्जेक्ट क्या है। ठीक है, सब्जेक्ट अगर सिंगुलर होगा तो जो आपका हेल्पिंग वर्ब होता है, सब्जेक्ट सिंगुलर तो हेल्पिंग वर्ब भी सिंगुलर, और सिंगुलर में होता है हैज, तो आपको हैज लगाना है। ठीक है, सब्जेक्ट अगर आपका प्लूरल होता है, क्या होता है, प्लूरल, तो आपको इसमें हैव लगाना है। क्या लगाना है, हैव। अब यहाँ भी आई तल बदलू है, अब वो इसके साथ शामिल हो जाएगा। ठीक है, तो आई के साथ आपको हैज नहीं लगाना है, आई के साथ हैव लगाना है। तो आप कहेंगे आ, मैं खाना खा चुका हूँ, I have eaten food.
ठीक है, मैं कहानी लिख चुका हूं, I have written story. ठीक, वह खा चुकी है, she has eaten. तो एक चीज तो क्लियर है, प्रेजेंट परफेक्ट बनाएंगे तो सब्जेक्ट जो भी हो, सब्जेक्ट जो भी हो, वर्ब का थर्ड फॉर्म ही रहेगा। क्या रहेगा? वर्ब का थर्ड फॉर्म रहेगा। तो अगर आपसे किसी ने पूछा किसी sentence को दे करके कि ये कौन सा फॉर्म है बताइए, ये आपसे कोई ना कोई पूछेगा, खास करके जो सर पढ़ाएंगे आपको या आपके एग्जाम में आपके फ्रेंड सर्कल, तो जहां भी आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखा, then you tell her या टेल हिम, क्या बोलेंगे उसको, क्या बताएंगे, this is a present perfect, क्योंकि उसके साथ आपको have has भी देखना है। तो वर्ब का थर्ड फॉर्म भी दिखे, have has भी दिखे, then you call, तब आप उसे क्या बोलेंगे, प्रेजेंट परफेक्ट। ठीक है, बात समझ में आई। अब पास्ट में क्या होगा, जब पास्ट परफेक्ट बनाएंगे ना तो नियम आपको याद रखना है कि सब्जेक्ट जो भी हो, ये अभी ऐसा नियम उसमें कुछ नहीं है, सब्जेक्ट जो भी हो सबके साथ हैड लगेगा। क्या लगेगा? Had. I had, you had. मैं कहानी लिख चुका था, मैं खाना खा चुका था, तो I had eaten food. तुम खाना खा चुके थे, you have eaten food. वह खाना खा चुकी थी, she had eaten food. वह खाना खा चुका था, he had eaten food. Ram खा चुका था तो राम हैड ईटन फूड। समझ में आई बात? ठीक। तो जहां पर वर्ब का थर्ड फॉर्म के साथ साथ हैड दिख जाए, क्या दिख जाए? हैड, तो then you call past perfect. क्या कहेंगे? Past perfect. Future में क्या होता है? तो फ्यूचर का रूल बहुत ही सिंपल है। फ्यूचर में आपको will have shall have लगाना है। ठीक है, तो सब्जेक्ट के तुरंत बाद आपको विल या शैल के साथ आपको हैव लगाना है और वर्ब का थर्ड फॉर्म और फिर अदर वर्ड, फिर खत्म। <clears throat> मैं खाना खा चुका होऊंगा, अगर आप इस टाइप के sentence बोलते हैं, वो आ चुकी होगी, तो सी will have, कम का थर्ड फॉर्म आपको पता होना चाहिए। ठीक है, गो का थर्ड फॉर्म पता होना चाहिए कि वो जा चुका होगा, तो थर्ड फॉर्म पता है तो लगाएंगे, नहीं तो फिर अटक जाएंगे। तो कम का कम ही होता है। ठीक है, कम सेकेंड फॉर्म बस इसका अलग रहता है, फिर थर्ड फॉर्म उसका कम ही रहता है। Come came come, go went gone, वो जा चुकी है तो she will have gone.
कहाँ जा चुकी है तो उसका नाम बता देंगे। तो समझ में आया? तो जब आपको will have एक साथ दिखे, वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखे, अब ठीक है कुछ वर्ब ऐसे होते हैं जो जिनका फर्स्ट और थर्ड फॉर्म सेम होता है, तो उससे तो आप नहीं पहचान पाएंगे कि वो परफेक्ट है कि प्रेजेंट है, तो वहां पर आपको सहायता करेगा ये will have, shall have. तो चीज़ें समझ में आई? मैं जो आपको पहचान करवाना सिखाना चाहता हूं आपने सीखा कि नहीं? ठीक, तो वर्ब का थर्ड फॉर्म have has मतलब प्रेजेंट परफेक्ट, वर्ब का थर्ड फॉर्म have has मतलब प्रेजेंट परफेक्ट, वर्ब का थर्ड फॉर्म और हैड दिखे सब्जेक्ट के तुरंत बाद had, then you call past perfect. And third is जैसे आपको will have या सेल have दिखे, ठीक है, वर्ब जो भी हो, क्योंकि देखिए कुछ वर्ब ऐसे होते हैं जिनका फर्स्ट और थर्ड सेम होता है, तो आप डिसाइड ही नहीं कर सकते। जैसे कट में वो बोल सकता है कि ये फर्स्ट है कि थर्ड है, तीनों तो सेम है, तो वहां पर आप तो कंफ्यूज रहेंगे। तो सहायता वहां पर क्या करेगा, विल और सेल करेगा। तो आप कहेंगे यहाँ पर ये फ्यूचर परफेक्ट tense है। क्लियर? अब आपने देखा कि इसका नियम है कि यहाँ वर्ब का फोर्थ थर्ड फॉर्म लगता है। क्या लगता है? वर्ब का थर्ड फॉर्म। अब ये तो आपने समझ लिया कि अब हम इस तरह से इसको बनाएंगे, और जब वर्ब का थर्ड फॉर्म लगता है तो सिर्फ have has had लगता है। क्या लगता है? Have has had, बाकी इनके साथ और कुछ विशेष चीज़ें नहीं लगती। अब आते हैं हमारे voice पे। किस पे आते हैं भाई? Voice पे और tense पे। tense क्या कहता है? tense को हम शॉर्ट में एक्टिव active voice कहेंगे। क्या कहेंगे? Active voice. Tense कहता है कि हमारे पास एक सब्जेक्ट होना चाहिए, एक हेल्पिंग वर्ब होना चाहिए, फिर एक वर्ब होना चाहिए। वर्ब का कोई भी फॉर्म हो सकता है, तो आप one two three four five लिख सकते हैं, ठीक है। कुछ भी फॉर्म हो सकता है tense में, भाई tense बहुत सारे हैं, कुछ भी हो सकता है एग्जाम में, ठीक है। फिर इनके पास ऑब्जेक्ट होना चाहिए। तो सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब, वर्ब और ऑब्जेक्ट या अदर वर्ड, ये होता है active voice. Passive voice क्या कहता है? ठीक है, तो passive voice कहता है, या जिसको सिर्फ आप voice कहते हैं, change the voice, वो कहता है <clears throat> कि मेरे पास भी एक सब्जेक्ट होना चाहिए, ठीक है, एक इसके पास भी सब्जेक्ट होना चाहिए, और आपको यहाँ पर एक्सिलरी वर्ब लगाना है। क्या लगाना है? एक्सिलरी वर्ब, जो कि मैंने बता दिया है आपको, ठीक। इसके बाद आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाना है, उसके बाद आपको बाय लगाना है, बाय बाय, उसके बाद आपको ऑब्जेक्ट लिखना है। अब ये होता क्या है, अब नीचे में आपने जो भी लिखा वो आपको याद रखना है कि ऊपर वाले की सहायता से वो बनता है। मतलब tense में जो ऑब्जेक्ट होगा उसको आप इसका सब्जेक्ट बनाएंगे। tense के sentence को दे करके तो दे करके ही तो आपको कहेगा कि change the voice, तब आपको क्या है, जो sentence दिया वो tense का है, तो उसके ऑब्जेक्ट को आपको सब्जेक्ट में बदलना है, तो उसका ऑब्जेक्ट बदल जाएगा इसका सब्जेक्ट, और इसका जो सब्जेक्ट है वो बदल जाएगा इसका ऑब्जेक्ट।
ठीक। और हेल्पिंग वर्ब को कन्वर्ट कर दो एक्सिलरी वर्ब में। वर्ब का जो भी फॉर्म हो, इसमें तो कुछ भी हो सकता है, पर voice बहुत ही सिंपल है। voice कहता है कि हमको सिर्फ वर्ब का थर्ड फॉर्म चाहिए, तो फॉर्म जो भी हो, I N G form हो, फर्स्ट फॉर्म हो, सेकंड फॉर्म हो, फाइव फॉर्म हो, सिर्फ और सिर्फ आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाना है। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ भी पता चल गया कि voice बनाना है तो वर्ब का थर्ड फॉर्म भी याद होना चाहिए। Then you bye लगा करके इसको कंप्लीट कर सकते हैं और ये खत्म। अब टाटा बाय बाय खत्म तो इसको नहीं करेंगे, अभी इसको सॉल्व करेंगे। तो जैसे कि आपने tense में लिखा वह आम खाता है, ही ईट्स मैंगो, अ मैंगो, ठीक है, वो एक आम खाता है, ही ईट्स अ मैंगो, ये आपने लिखा। अब आपको पता होना चाहिए कि ये जो है वो tense का sentence है, किसका है, tense का है, active voice में है। तो मैंने कहा इसका जो ऑब्जेक्ट है वो क्या है, आम है, उसको आप सब्जेक्ट में बदल लिए, तो आपको बोलना है अ मैंगो। अब ये हो रहा है passive voice, क्या हो रहा है, ये passive voice हो रहा है, तो इसको ध्यान से देखिए। अ मैंगो, पहला काम ऑब्जेक्ट को आपको सब्जेक्ट में बदलना था, आपने बदल लिया। दूसरा काम, इसमें अब हेल्पिंग वर्ब लगाना है, तो हेल्पिंग वर्ब को हटा करके एक्सिलरी वर्ब। तो देखिए जहां पर do does did हो वहां पर आपको is M R लगाना है। क्या लगाना है, is M R. तो आपको इज लगाना है, क्या लगाना है, इज, क्योंकि आम एक है, एक आम है। अ मैंगो is, अब आपको क्या चाहिए, वर्ब चाहिए। तो काम क्या है इसमें, खाने का, इट्स, जो कि फाइव फॉर्म है। थर्ड फॉर्म क्या होगा उसका, eaten. A mango is eaten by लगा दीजिए। अब इसका सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट हो जाएगा, तो ही का होता है हिम, तो क्या होता है, हिम। वह आम खाता है, ही ईट्स मैंगो, तो passive voice क्या होगा, a mango is eaten by him, eaten by him. समझ आया, ठीक। अब कुछ बच्चों को लगता होगा कि ये तो हमें पता है, तो चलिए आपके लिए एक छोटा सा होमवर्क तुरंत दूंगा, तुरंत बना करके तुरंत कमेंट करना है, और फिर फिर देखना है कि आप सही होते हो कि नहीं, मतलब आपको tense पता है कि नहीं। तो आपका प्रश्न है, do you play cricket, ठीक है। चलिए आप इसको बनाइए, जो बच्चों को लगता है कि voice आता है आप इसको बनाइए, ठीक है। क्या होगा इसका बताइए मुझे, कमेंट करना भाई। देखो ईमानदारी के साथ अगर आप पढ़ रहे हैं ना, आपको लगता था आता है, तो आप बच्चे चाहे जैसे भी हो, बड़े हो छोटे हो, जो भी हो, सर हो मैडम हो, अगर आपको लगता है आता है तो आप इसको बताइए क्या होगा।
ठीक, अब आप बनाते रहिए, तब तक मैं दूसरा नियम बताता हूं। नियम क्या है ध्यान से देखिए। जो बच्चे शुरू से पढ़ रहे हैं, एकदम नए हैं, उनको याद रखना है। क्या याद रखना है कि passive voice क्या कहता है, passive voice का एक्चुअल में नियम क्या है। passive voice में काम करने वाले का अभाव होता है, जो कि मैंने आपको शुरू में बताया था। क्या काम करने वाले का अभाव होता है या काम कोई और करेगा। तो जब सब्जेक्ट जिंदा हो अपना काम खुद करे तो उसको हम tense कहेंगे, लेकिन सब्जेक्ट निर्जीव और अपना काम कोई और करे तो उसको हम क्या कहेंगे, passive voice कहेंगे। अब हमेशा ये जरूरी नहीं है कि सब्जेक्ट निर्जीव हो, सब्जेक्ट जीवित हो, होते हुए भी अपना काम खुद नहीं करेगा, काम कोई और करेगा, तब भी उसे हम क्या कहेंगे, passive voice कहेंगे। जैसे मैं थक गया या मैं थका हुआ हूं, मैं क्या बोल रहा हूं, मैं थक गया मैं थका हुआ हूं। आप इसको क्या कहेंगे बताइए। ठीक है, एक एग्जांपल और हिंदी में देता हूं। हम्म मुझे बुलाया जाता है, मुझे बुलाया जाता है। अब देखिए, मैं बुलाता हूं ये तो आपको पता होगा, tense पढ़े तो इतना तो पता होगा, लेकिन मुझे बुलाया जाता है ये कैसे बनेगा। अब चलिए आपको मैं बताता हूं। <clears throat> Subject में हम मुझे दिख रहे हैं, पर क्या मैं अपने आप को बुला रहा हूं, कोई और बुला रहा है। ठीक है, तो बुलाने का काम कोई और कर रहा है। मैंने इसी तरह से बोला कि मैं थक गया या मैं थका हूं या मैं थका हूं। क्या ये tense का है? किसी से पूछ के देखिए क्या ये tense का है। जिनकी नॉलेज कच्ची होगी वो इसको tense ही कहेंगे। ना रे बाबा, ये tense नहीं है। थकने का काम आपके द्वारा नहीं है, आपकी किसी क्रिया ने आपको थकाया है, किसी विशेष पक्ष ने आपको थकाया, आपने स्वयं को नहीं थकाया है। तो थकने का काम किसी और के द्वारा है, तो ये भी voice है। मैं कहता हूँ वो लड़का पानी में डूब गया या मैं डूब रहा हूँ, तो डूबने का काम मैं जानबूझ के थोड़ी कर रहा हूँ, तालाब या नदी मुझे डुबा रही है, ठीक है, उस पानी जो है वो डुबा रहा है, तो मैं जानबूझ के थोड़ी डूब रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, ये voice है। तो ये बेसिक नियम आपको पता होना चाहिए voice बनाते समय। तो सिंपल चीज़, मुझे बुलाया जाता है, मुझे I am, आई के साथ क्या लगाना है, एम। मैंने बताया जो भी आ, sentence होते हैं सिंपल के, उसमें is M R ही लगाना है। तो I am, call का बुलाना को कॉल बोलते हैं, उसका थर्ड फॉर्म क्या होगा, कॉल्ड होगा। मुझे बुलाया जाता है, I am called. क्या कहेंगे आप, I am called. मैं थक गया तो क्या बोलते हैं, I am tired.
अब क्या बोलते हैं, I am tired, मैं थक गया, I am tired, ठीक है। अगर ये tense होता, थकने का काम आप ही करते, आपके द्वारा होता, तो जो काम आप खुद करते हैं, जैसे कि मैं आप मैं मैं बोलता हूँ कि मैं खाना खा रहा हूँ, तो आप क्या बोलते हैं, I am eating, यही बोलते हैं ना। तो फिर उसके हिसाब से तो आपको एम के बाद I N G लगाना चाहिए, तो क्या आपने I N G लगाया? नहीं लगाया, वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाया। तो अब इतना थोड़ा कुछ जानने के बाद अब मैं आपको बताता हूँ एग्जाम में आप फंसते कैसे हैं, ठीक है। एक ये चीज़ बता देता हूँ, इसको कंप्लीट करके अब मैं आपको एग्जाम की बात बताता हूँ, बहुत महत्वपूर्ण बात अब बताता हूँ। देखिए जिन जिनसे ये बना होगा वो लोग क्या बनाए होंगे, do you play cricket, cricket are played by you, आपने यही बनाया होगा। देखिए यू है तो आर लगाना है, जैसे आई था तो एम लगा दिए, है ना। ऐसे नहीं होता, ऐसे नहीं होता। थर्ड पर्सन है तो इज लगा दिए, तो ऐसे नहीं है। अब आपको ध्यान देना है कि जो सब्जेक्ट बन रहा है वो क्या है, सब्जेक्ट का भी तो सिंगुलर प्लुरल ध्यान ध्यान देना है ना। क्रिकेट आपका सामने आएगा, ठीक है, पर ध्यान दो बच्चों, कौन सा sentence है ये, इंट्रोगेटिव है। इंट्रोगेटिव में सबसे पहले तो क्वेश्चन वर्ड रहते हैं, तो पहले ये बताइए सिंगुलर है कि प्लूरल है? क्रिकेट, बस एक ही क्रिकेट की बात हो रही ना, मैं क्या सभी क्रिकेट की बात कर रहा हूँ? नहीं, एक ही क्रिकेट। तो इसके साथ आपको इज लगाना है, तो इज इधर नहीं इधर रहेगा, आर नहीं लगेगा, वो सिंगुलर है, सिंगुलर है तो आर नहीं लगेगा, इज लगेगा। तो is cricket ये सामने आ गया, ये तो क्वेश्चन मार्क सामने में ही रहेगा, तो is cricket, ठीक है, is cricket. तो हमने ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना दिया, ठीक है। अब हमें क्या चाहिए, हमने सब्जेक्ट लिया, अब हेल्पिंग वर्ब चाहिए, वो भी हमने ला चुका। तो प्ले का थर्ड फॉर्म प्लेड होता है, तो आपको लिखना है प्लेड बाय, आपको यू ही है तो आपको यू का यू रहता है, वो तो नहीं बदलता। तो do you play cricket का हो जाएगा is cricket played by you, ठीक है। Do you play cricket, is cricket played by you, क्या आप क्रिकेट खेलते हैं, क्या क्रिकेट आपके द्वारा खेला जाता है। इस तरह से आपको हिंदी बनाना है, मतलब इंग्लिश बनाना है। तो बात समझ में आई। अब देखिए एग्जाम में आप फंसते कैसे हैं, या कुछ बच्चे जो अच्छे से पढ़े होते हैं और कुछ बच्चे जो कच्चे नॉलेज में पढ़े होते हैं, वो लोग फंस क्यों जाते हैं जब उनसे सवाल पूछा जाता है? तो फंसते इसलिए हैं क्योंकि देखिए आपको क्या पढ़ाया जाता है, ट्यूशन वगैरह आप करेंगे, ठीक है, या किसी पुराने पद्धति के अनुसार आप पढ़ेंगे तो आपको किस तरह से पढ़ाया जाता है, आपको रटवाया जाता है। क्या, देखिए मैं एक बात बता रहा हूँ, अगर आप पढ़े हैं तो आपको पता होगा, जो नहीं पढ़े उन बच्चों को नहीं पता, पर आप अगर कहीं और पढ़ करके देखिए आपको पता चल जाएगा क्या रटवाया जाता है। जब आपको सिंपल tense पढ़ाया जाता है ना, तो रटवाया जाता है प्रेजेंट में, किसमें, प्रेजेंट में।
कि क्रिया के अंत में ता है, ती है, तो है, ठीक है। पास्ट में ता था, ता थी, थी थी, थो थो, थे थे, गा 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 की, ये रटवाया जाता है। कंटिन्यूअस में क्या रटवाया जाता है, देखिए कंटिन्यूअस का प्रेजेंट हो चाहे पास्ट हो, कुछ भी हो, उसमें क्या रटवाया जाता है, रही है, रहे हो, ठीक है, रही है, ठीक है, रहे हो, रहे हो, रहो हो, जो भी है, रहा था, रही थी, ठीक है, ये रटवाया जाता है। अब देख लो बच्चों, जो रट के पढ़े हो ना, बहुत बच्चों जो रट के पढ़े हो, गलती क्या करते हो, क्यों एग्जाम में आपसे प्रश्न नहीं बन पाते। ता ती ती मतलब ता है, ती है, थे है, रहे हो, रहे हो, ये सब जो आप पढ़ते हो यहाँ पर आप फंस जाते हो, क्योंकि जहाँ पर रहे रही आपको बताया जाता है वहीं पर आपको is M R बताया जाता है, वाज वर बताया जाता है। जहाँ पर तीता जो लोग पढ़ते हैं उन्हें डू बताया जाता है, उन्हें डज बताया जाता है, ठीक है, और उन्हें डिड बताया जाता है। अब देखो एग्जाम फंस एग्जाम में फंसते क्यों हैं, अब वो बात करते हैं। ये तो आपको रट के पढ़ाया जाता है, लेकिन मैं ऐसे नहीं पढ़ाता। अगर आपने मेरा पहला क्लास देखा हो तो मैं आपको बेसिक नियम बताया था कि कंटिन्यूअस मतलब सिर्फ रह रही नहीं होता। कंटिन्यूअस का मतलब वह काम होता है जो अभी चल रहा है, एग्जैक्ट अभी। कंटिन्यूअस का मतलब यही है कि कुछ काम जो थोड़ा देर पहले स्टार्ट हुआ था, थोड़ा देर बाद खत्म हो जाएगा, पर अभी वो चल रहा है, खत्म होगा थोड़ा देर बाद, लेकिन अभी तो चल रहा है, तो ये अवस्था उसकी कंटिन्यूअस कहलाएगी, ठीक है। आप बैठ रहे हैं ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ आप बैठे हैं, आप बैठे हैं तो बैठने का काम अभी है कि नहीं, आप बैठे हैं कि नहीं, बैठे हैं ना, तो अगर आप बैठे हैं तो ये भी चल रहा है, तो वो हो गया कंटिन्यूअस। तो मैंने जब कहा आप बैठे हैं तो बताओ क्या ये सिंपल है, क्या ये परफेक्ट है, क्या ये मॉडल्स है, ठीक है, क्या ये कंटिन्यूअस है। अब जो बच्चे रह रहे को रटे हैं ना, गारंटी देता हूं वो बता ही नहीं पाएंगे ये क्या है, क्योंकि वो दो चीज ढूंढेंगे, क्रिया के अंत में था जो कि नहीं है, उसके बाद रहा रही जो कि ये भी नहीं है, फ्यूचर में गा गे वो, वो भी नहीं है, तो क्या और क्या ढूंढेंगे, चुका चुकी वो भी नहीं है, तो ना चुका चुकी मिला <laughs> ना रहा रही मिला ना ताती मिला। तो बताओ अब उनसे पूछ के देखो, जो मेरे से पढ़े हैं ना वो उनसे पूछ करके देखो, आप बैठे हैं मतलब क्या, तुरंत तो आंसर नहीं दे पाएगा, सोचेगा क्या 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 क्या। अब मैं आपको बताता हूँ, आप बैठे हैं, आपको समझ में आ गया आप अभी बैठे हैं, ठीक है। मैं मेरे से कोई पूछ रहा है कि मम्मी या पापा या भाई क्या कर रहे हैं, मैं बोल रहा हूँ अभी घर में बैठे हैं या कमरे में बैठे हैं या कार में बैठे हैं, तो वो अभी बैठे हैं, आपको क्या कहना है, आप बैठे हो, कंटिन्यूअस है आपको पता है, तो यू के साथ आपको आर लगाना है। और बैठने के लिए सीट बोलते हैं तो आपको सीटिंग लिखना है। क्या लिखना है? सिटिंग, you are sitting, ठीक है। भाई घर में बैठा है, brother is sitting in house, at house. मैं कार में बैठा हूँ, I am sitting in car. तो आपको समझ में आना चाहिए कि रह रही से ही नहीं होता, ठीक। अब ये तो आपको स्पष्ट पता है कि जहां is M R हो वहां I N G लगता है, ठीक है। क्या लगता है? I N G. अब आप एक्टिव पैसिव में यहाँ पर फंसते कैसे, अब मैं वो बताने वाला हूँ, ठीक है। ता तीते अभी जो मैंने सिंपल में लिखा था वहां भी क्या मिस्टेक होता है कि देखिए सिंपल में आपने क्या पढ़ा, ता तीते, जैसे मैं बोलता हूँ, ठीक है, मैं बोलता हूँ, तो इसको देख करके लोग पहचानते हैं कि ता है अंत में, मतलब वो भाई सिंपल है, ठीक है। अब किसी को ऐसे बोल दो, ये जो मैंने लिखा है, मुझे बुलाया जाता है, नहीं आपको बोला जाता है, ऐसा मजाल है वो इसको जान पाए कि ये सिंपल है कि नहीं है, नहीं जान पाएंगे। इनको बस सिंपल है बोलेंगे, क्या बोलेंगे? सिंपल। वो लास्ट में ता को ढूंढते हैं और ता मिल गया, ता है, हाँ तो भैया ये तो सिंपल है, तो फिर फंस गए, ये तो सिंपल नहीं है तो voice है, ठीक है। अब आपको बोला जाता है या आपको बुलाया जाता है, तो देखिए आप तो हैं पर आपको बुला कोई और रहा है, बोल कोई और रहा है। मैं बोलता हूं ये तो मेरा ही काम है, लेकिन मुझे बोला जाता है या बुलाया जाता है, तो उसको आपने क्या कहा? I am called. तो आपका आप क्या बोलेंगे? You are called, ठीक है। तो <clears throat> ये होता है दिक्कत, जो रट के पढ़ते हैं उनको सिंपल और passive voice में पहचानने में दिक्कत हो जाती है। अब जैसे आपने ये समझ लिया, अब मैं आपको कुछ एग्जाम्पल बताता हूँ। हम्म देखिए हम्म एग्जाम में आप फंसते कैसे हैं, ठीक है। जैसे मैंने इसी एग्जाम्पल को लिखा, I am <clears throat> मुझे उसके द्वारा बुलाया जाता है, ये मैंने एक ऐसा सेंटेंस लिखा, ठीक है। यहां पर मैं कॉलिंग और मैं कॉल्ड लिख देता हूं, ठीक है। अब देखिए मैंने ये लिख दिया। अब इस चीज को समझने के बाद ना अब आपसे एक्टिव और पैसिव में गलती नहीं होगा। अब देखिए आप गलती क्या करते हैं, अगर आप ये जान जाएगा जान जाएंगे कि आप गलती कहाँ करते हैं तो उसके बाद आप गलती करेंगे ही नहीं। तो देखिए आप देखते हैं इसको ज़्यादातर फिल इन the blanks में जहाँ पर आपको किसी एक का चयन करना रहता है, tense के आधार पर आप यही देखते हैं कि ये क्या है। अब आपको रटवा दिया गया is M R मतलब I N G, तो ये तो भैया passive voice है ना, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए I am के साथ अब I N G नहीं लगेगा, आप voice पढ़ रहे हैं तो कॉल्ड लगेगा। क्या लगेगा? कॉल्ड। अब गलती क्या करते हैं, सब बच्चे इसको चुनेंगे। पचानवे परसेंट बच्चों को आप ये प्रश्न दे करके देखिए, कॉलिंग को टच करेंगे, ठीक है। मैं से बहुत सारे आपको एग्जाम्पल दे सकता हूँ जहाँ पर वो इसी को टच करेंगे, ठीक है, ठीक। अब देखिए मैंने लिखा अ मैंगो खालिस्तान ईटन बाय you, ठीक है। इसको मैं दो तरह से बना सकता हूँ, ये हम्म अ मैंगो is Khalistan by you. ऐसे ही तिगड़मबाजी के प्रश्न मिलते हैं जहां पर सब्जेक्ट तो ज़्यादातर आप tense में क्या पढ़ते हैं, मैं पढ़ता हूँ, मैं खाता हूँ, राम पढ़ता है, राम यहाँ जाता है, वो जाता है, ये सब्जेक्ट क्या होते हैं, सब जिंदा होते हैं। पर एग्जाम में देखना किसी का नाम कम मिलेगा और ये वस्तुओं के और जगह के नाम ज़्यादा मिलेंगे। It is, they have, ठीक है, अ मैंगो, अ टेबल, कुछ भी। तब आप फंसते हैं क्योंकि आप तो रट चुके हैं ना कि ये सब्जेक्ट सिंगुलर प्लूरल, आई के साथ ये, आई के साथ वो, इसके साथ वो, लेकिन यहाँ पर आप फंस जाते हैं। तो अब आप देखिए अपना सोल्यूशन। अब आप इसको देख चुके हैं, a mango is eaten by you, है ना, इस तरह से बनेगा। तो जैसे मैंने ये दिया ऑप्शन ईटिंग और ईटन, तो पचानवे परसेंट बच्चे इस देख करके I N G को यहाँ डाल देते हैं, तो आपका नंबर फिर गया। अब आप जो पढ़ चुके हैं, अब आपको पता है आपको सही क्या करना है। अब आपको ईटन का यूज करना है। किसका यूज करना है? ईटन का, ठीक है। तो पहचान कैसे हुआ? इन चीजों से पहचान हो गया कि ये voice के sentence है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब आप इसके बहुत सारे sentence बना सकते हैं। आपको बस याद रखना है कि कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो इंट्रोगेटिव होते हैं, जो डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर के होते हैं। जैसे कि मैंने बोला when do you play cricket, मैंने क्या बोला, when do you play cricket, ठीक, ये मैंने कहा when do you play cricket. अब आपको ध्यान ध्यान ये देना है कि देखिए डू है मतलब ये तो क्वेश्चन वर्ड है, लेकिन व्हेन भी लगा है। तो जब आप इसका voice बनाएंगे, voice ये तो tense है, voice जब आप बनाएंगे तो व्हेन को नहीं बदलना है, व्हेन का when he रहेगा। मतलब H W H family member के जो क्वेश्चन वर्ड होते हैं वो वैसे का वैसे ही रहेंगे voice बनाते समय भी। अब आपको पता होना चाहिए डू के जगह आपको यहाँ पर जो सब्जेक्ट बन के आएगा उसके अकॉर्डिंग आपको हेल्पिंग वर्ब, एक्सिलरी वर्ब चयन करना है। तो क्रिकेट आएगा, देखिए ये ऑब्जेक्ट है, यही आएगा क्रिकेट। तो क्रिकेट एक है ना, तो क्या आएगा, आर आएगा कि इज आएगा, इज आएगा। तो आपको यहाँ पर इज लगाना है। When is cricket, ठीक है, प्लेड बाय you, verb का थर्ड फॉर्म बाय लगाओ, यू लिख दो, ठीक है, समझ आया। अब ये भी आपको रटना नहीं है कि हमेशा यहाँ पर बाय होता है, बाय होता है तब वो voice होता है, voice होता है। मैंने अभी थोड़ी देर पहले क्या मिटाया था यहाँ, I am called, तो क्या वहाँ बाय था? नहीं था। तो आपको याद रखना है कि जब काम करने वाला कोई और हो, काम किसी और के द्वारा किया जाए, तब वो हो जाता है voice. तो I hope आपको ये कुछ बेसिक चीज़ें पता चली होंगी और इससे आपको बहुत हेल्पफुल मिला होगा। अब आप voice और इसके sentence में गलती नहीं करेंगे। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, वीडियो पसंद आया तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और रुकिए, क्लास ख़त्म नहीं हुआ, अभी मैं आपको चेंज करना सिखाऊंगा, ठीक है। मैंने बोला था ना अभी हम बहुत कुछ सीखेंगे, ये छोटा मोटा क्लास नहीं है, क्लास बहुत बड़ा है, तो ज्ञान भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। ख़त्म नहीं करना है चुटकी बजा के, आपको पूरा बेसिक से लेवल तक का सिखाना है मुझे, तो टाइम दीजिए, टाइम, समय दो ज्ञान लेने में, तो ज्ञान फिर आपके अंदर आएगा, ठीक है। चलिए, सीखने को मिला, समझ में आया तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि चैनल को ग्रोथ करना है। आप चाहते हैं कि ऐसे हर बच्चों का डाउट क्लियर हो तो आप सहयोग कर सकते हैं। सभी मेरे वीडियोस को इंग्लिश के, गणित के आप अपने स्टेटस में लगा सकते हैं, दोस्त के साथ फॉरवर्ड कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, ताकि ये वीडियो बहुत तेज़ी से वायरल हो और सब के सब सीखें, ठीक। अब देखिए, सिंपल में मैंने एक sentence लिखा, ठीक है, सिंपल में मैं किताब पढ़ता हूँ। मैंने क्या लिखा, मैं किताब पढ़ता हूँ। आप कहेंगे I read book, यहाँ कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं, मैं का आई पढ़ता हूँ, काम है रीड, किताब का बुक, ठीक है, सिंपल। अब ये तो है प्रेजेंट, हूँ से आपको पहचान हो गया, प्रेजेंट है, मैं किताब पढ़ता हूँ, तो ये हो गया भाई प्रेजेंट।
तो क्या हम इसका पास्ट नहीं बना सकते? एग्जाम में ये भी तो पूछता है ना, change into past perfect, sorry past simple. तो अब इसका चलिए पास्ट बनाते हैं। तो अब आप सीखेंगे कैसे एक सब्जेक्ट को तोड़ मरोड़ के बहुत सारे वाक्यों में बदला जाता है, अलग अलग फॉर्म में बदला जाता है। तो देखिए, जब मैं कहूँगा इसका पास्ट बनाइए तो रीड का तो रीड ही रहता है, बस उसको रेड बोलते हैं पढ़ते समय, तो रीड का रेड रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कुछ सीखने को मिला? नहीं मिला, मतलब आपको दूसरा एग्जाम्पल लेना होगा। तो अगर हम ये लेते हैं कि आई ईट मैंगो, मैं आम खाता हूँ, आई ईट मैंगो, तो उसका पास्ट क्या हो जाएगा? ईट का एट होगा। तो सेकेंड फॉर्म आपको क्या लेना है? एट लेना है, जो कि यहाँ था एट, ठीक है। तो आई एट मैंगो, समझ में आया? तो देखिए कैसे मैंगो का बदल गया, मतलब ईट का बदल गया एट में। अब अगर आप इसका फ्यूचर बनाते हैं तो फ्यूचर में आपको विल लगाना है, क्या लगाना है? विल। तो उसी को बनाते हैं या इसको भी बना लेते हैं। चलिए, मैं किताब पढ़ूंगा, हिंदी क्या होगा? मैं किताब पढ़ूंगा। तो पास्ट क्या होगा? मैं किताब पढ़ता हूँ, प्रेजेंट था, मैं किताब पढ़ता था पास्ट होगा, मैं किताब पढ़ूंगा वो फ्यूचर होगा। तो I will read book, I will eat, verb का फर्स्ट फॉर्म, ठीक है। फ्यूचर में वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही लगता है, तो फ्यूचर में फर्स्ट फॉर्म ही लगाएंगे। I will eat mango, ate नहीं लगाना है, ठीक है। ये हुआ। तो आपने देखा एक sentence को आपने कैसे प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर में बदल लिया, ऐसे आप सबको बदल सकते हैं। अब चलिए इसी का इंट्रागेटिव निगेटिव अफर्मेटिव बनाते हैं। तो क्या ये बन सकता है कि नहीं? बिल्कुल बनेगा, बनाते हैं। चलिए, तो सबसे पहले आप लगाते हैं इंट्रागेटिव। इंट्रोगेटिव आप जब बनाते हैं तो आपको ध्यान ये देना है कि सिंपल sentence में किसके साथ क्या छुपा होता है, ठीक है। तो सिंपल sentence में नियम है, यहां ध्यान दीजिए, ऊपर में लिख रहा हूं कि आई के साथ, यू के साथ, वी के साथ, दे के साथ, प्लूरल के साथ डू छुपा होता है। अब जो बचे उनके साथ डज छुपा होगा। क्या बच छुपा होगा? डज, मतलब सी हो चाहे हैश हो, अरे यार ही हो, चाहे किसी का नाम हो, है ना। सिंगुलर वालों में डज छुपा होता है। तो ये दो, ये भाई पूरा प्लूरल है, ठीक है। तो आपको यहाँ लगाना है डू. तो आप जब इंटरगेटिव बनाएंगे तो सामने में क्या आता है? क्वेश्चन वर्ड आते हैं, तो क्वेश्चन वर्ड है डू, तो आएगा इसका डू. अब इसका हिंदी में क्या हुआ? मैं किताब पढ़ता हूं का प्रश्न हो जाएगा, क्या मैं किताब पढ़ता हूं, क्या मैं किताब पढ़ता हूं, do I read book. मैं आम खाता हूं का प्रश्न क्या होगा? क्या मैं आम खाता हूं, क्या मैं आम खाता हूं, do I eat mango. समझ आ रहा है ना? ठीक, निगेटिव बना लेते हैं। निगेटिव बनाएंगे तब क्या होगा? मैं किताब पढ़ता हूं का हो जाएगा मैं किताब नहीं पढ़ता हूं, तो मैं कहूंगा I do not read book. Do not को आप शॉर्ट में डोंट बोल सकते हैं, क्या कह सकते हैं, don't, I don't, I don't read book. ठीक, मैं आम नहीं खाता, I don't eat mango. समझ आ रहा है ना, ऐसे बनाना है। ठीक, अच्छा एक थर्ड पर्सन के साथ भी बना लेते हैं, पर पहले चलिए अभी हम एक ही को बनाते हैं। एक ही sentence को आप कैसे पूरा तोड़ सकते हैं अभी हम बता रहे हैं। अभी अभी सब्जेक्ट वगैरह कुछ चेंज नहीं होगा, वर्ब भी चेंज नहीं होगा। ठीक, चेंज क्या होगा, इनके फॉर्म चेंज होंगे, present, perfect, past, future, interrogative, negative, intra plus negative. ठीक है, इंट्रा प्लस निगेटिव भी करेंगे। तो इंट्रा प्लस निगेटिव क्या होगा हिंदी में, क्या मैं नहीं पढ़ता, क्या मैं किताब नहीं पढ़ता, क्या मैं आम नहीं खाता, क्या मैं किताब नहीं पढ़ता, do I not read book. ठीक है, तो स्ट्रक्चर क्या हो रहा है, helping verb, subject, not, verb, object या अदर वर्ड। यहां भी सेम होगा, क्या मैं uh, आम नहीं खाता, do I not eat mango, helping verb, subject, not, verb और अदर वर्ड या ऑब्जेक्ट। क्लियर? ठीक है भाई, तो ये तो आपने सिंपल को अलग अलग तरह से बदल लिया, इतना ही चीज होता है जो आपको पूछा जाता है। पर अगर मैं बोलता हूं इसको प्रेजेंट परफेक्ट में बदलिए, मैं किताब पढ़ता हूं का प्रेजेंट परफेक्ट क्या होगा, मैं किताब पढ़ रहा हूं, क्या हो जाएगा, मैं किताब पढ़ रहा हूं। तो आप कहेंगे मैं किताब पढ़ रहा हूं, अब ये हो गया कंटिन्यूअस, किसका हो गया, कंटिन्यूअस। तो आपको याद रखना है आई के साथ एम लगाना है। मैं किताब पढ़ रहा हूं, I am reading book. ठीक है, अब इसका पास्ट भी बना लीजिए, क्या बना लीजिए, पास्ट। क्या मैं किताब पढ़ रहा था, सॉरी सॉरी मैं किताब पढ़ रहा हूं, मैं किताब पढ़ रहा था, I was reading book. समझ आई बात? तो प्रेजेंट में एम, पास्ट में वॉज। ठीक, प्रेजेंट में एम, पास्ट पास्ट में वॉज। अब फ्यूचर भी बना लेते हैं, मैं किताब पढ़ रहा हूँगा तो मैं कहूँगा I will be, future में will be लगाना है, I will be reading book, मैं किताब पढ़ रहा हूँगा, I will be reading book. ठीक, अब बदलते हैं भाई इसको इन फॉर्म में जो हमने तीन अलग अलग बदला, प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर तो हो गया, अब इंट्रोगेटिव निगेटिव में बदलते हैं। तो इंट्रोगेटिव पहले, इसका interrogative I am reading a book का हो जाएगा, एम को पहले लिख दीजिए, किसको, एम को, बाकी सब वैसे रहेगा, एम इधर आ गया तो अब उसके बाद आई, रीडिंग का रीडिंग, ठीक है, बुक का बुक। मैं किताब पढ़ूंगा का प्रश्न होगा क्या मैं किताब पढ़ रहा हूँ, मतलब क्या मैं किताब पढ़ रहा हूँ, तो एम आई रीडिंग बुक। ठीक, इसका भी बना सकते हैं, I was reading book, मैं किताब पढ़ रहा था, क्या मैं किताब पढ़ रहा था, वॉज I reading book. ठीक है, वैसे आप इसका बना सकते हैं, will I be reading a book. तो इस तरह से बहुत सारे सेंटेंस बन सकते हैं। अब निगेटिव वगैरह बनाते हैं तो I am reading का क्या हो जाएगा, I am not reading a book. ठीक, इसका प्रश्नवाचक क्या हो जाएगा, am I not reading a book, तो क्या मैं नहीं पढ़ रहा हूं, तो am I not reading a book. समझ में आया? तो इस तरह से आप एक ही सेंटेंस को सिंपल में ही इंटरोगेटिव नेगेटिव प्रेजेंट पास्ट में बदल सकते हैं, फिर उसको कंटिन्यूअस में इंटरोगेटिव नेगेटिव पास्ट में बदल सकते हैं, फिर उसी को परफेक्ट में बदल सकते हैं। मैं किताब पढ़ता हूं, मैं किताब पढ़ रहा हूं, मैं किताब पढ़ चुका हूं, तो आप क्या बोलेंगे, मैं किताब पढ़ चुका हूं, पहले प्रेजेंट पढ़ चुका हूं, तो उसको क्या बोलेंगे, तो देखिए आप पढ़ चुके हैं ना, तो आप आप कहेंगे, देखिए सबसे पहले तो लगाना क्या है ये दिमाग में आना चाहिए, तो आपको have have लगाना है, आई के साथ, यू के साथ, वी के साथ, दे के साथ, आपको इनके साथ हैव लगाना है। क्या लगाना है, हैव। तो आपको हैव ही लगाना है, बाकी के साथ हैज लगेगा। तो आप जब कहेंगे कि मैं किताब पढ़ चुका हूं, तो आपको कहना है I have, वो आपका थर्ड फॉर्म, पढ़ना का रीड का रीड ही होगा। लो, तो यहाँ तो आपके लिए सरल हो गया, थर्ड फॉर्म याद करना नहीं है, वहां तो वो सिंपल है। तो I have read book, ठीक है, इसका past I had read book, इसका फ्यूचर I will have, ठीक है, सेल भी आप बोल सकते हैं, I will have read book, ठीक है। तो प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर हो गया। अब इंटरोगेटिव, इंटरोगेटिव में पहले इसको, तो आप कहेंगे क्या मैं किताब पढ़ चुका हूं, तो आप कहेंगे have I read book, ठीक। फिर इंट्रागेटिव के साथ आप इंट्रा प्लस निगेटिव बना लेते हैं, तो have I not read a book, ठीक, उसी को उतार दीजिए, ठीक है। मैं किताब नहीं पढ़ चुका हूं, है ना, या मैंने किताब नहीं पढ़ा है, तो आप कहेंगे I have not read a book. तो अब समझ में आ रहा है ना, दो तीन के बाद आपको अब सरल लग रहा होगा। तो इस तरह से आप एक ही सेंटेंस को interrogative negative present past, continuous के interrogative negative present past, future के इंटरोगेटिव नेगेटिव प्रेजेंट पास्ट, ये सब में आप बदल सकते हैं। तो अब मुझे उम्मीद है अगर आपको एग्जाम में कैसा भी प्रश्न दे और उसको बदलने को बोले तो अब आप बदल लेंगे। अब डायरेक्ट एक एग्जाम्पल समझते हैं इंग्लिश का, क्योंकि मैंने हिंदी में लिखा था तो थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, पर डायरेक्ट अब अब इंग्लिश में समझते हैं, ठीक है। जैसे मैंने बोला मैंने कहा you are a good boy, मैंने क्या कहा, you are a good boy. इसको मैं क्या कह सकता हूं, चेंज इनटू नेगेटिव। ठीक है, मैंने इसको कहा इनको नकारात्मक sentence में बदलिए, चेंज इनटू नेगेटिव। तो नॉट हमेशा हेल्पिंग वर्ब के बाद लगता है, किसके बाद लगता है, हेल्पिंग वर्ब के बाद। ये आपको रूल याद रखना है। ठीक है, तो आप कहेंगे you are not a good boy, क्या कहेंगे, you are not a good boy. ठीक है, मैंने कहा she is like you, वो तुम्हें पसंद करती है, she is like you. ठीक है, इसका भी नेगेटिव क्या होगा, she is not like you. Interrogative क्या होगा, क्या वो तुम्हें पसंद करती है, is she like you, क्या वो तुम्हें पसंद करती है। ठीक, तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, आप कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए सॉरी होमवर्क में आपको एक प्रश्न देता हूं, मतलब मैं चार आपको sentence देता हूं, वो चारों sentence, उस sentence को पहले बताना है कि वो कौन सा sentence है, सिंपल का है, कंटिन्यूअस का है, प्रेजेंट का है कि पास्ट का है। फिर उस एक sentence को इसी तरह से आप पूरा बदलिएगा। एक sentence को आपको लगभग दस आठ एक ही चीज़ में तो हम present, past, future, interrogative, negative वगैरह में बदलते हैं, मतलब छः सात फॉर्म में बदलते हैं, फिर उसी को इसमें बदलते हैं, तो लगभग सात या इक्कीस इक्कीस से ज़्यादा आप एक ही sentence को बदल सकते हैं। अब वो आपको होम आ, मैं होमवर्क दे रहा हूँ, आपको कमेंट करना है। आपका कमेंट नए बच्चों को ये बताएगा कि आपने इस वीडियो से सीखा, इसीलिए आप कमेंट कर रहे हैं, तो आप अच्छा है, समझ में आ गया, ये हमारे आंसर रहे सर बताइए। आपको ये भेजना है ताकि नए बच्चे को कैसे पता चलेगा कि मेरा क्लास अच्छा है कि नहीं, बिना देखे वो पहले कमेंट चेक करेगा। तो आपका कमेंट बहुत ज़रूरी है। तो आपने अगर आज कुछ सीखा तो उसका आपको फल देना है। फल क्या है, कमेंट करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। ठीक, तो ये मैं कुछ एग्जाम्पल आपको दे रहा हूँ। ठीक है, आपको उसको बदल बदल के बनाना है। पहला, दूसरा, तो ये पांच आपके होमवर्क है, इसको आप लिखेंगे और हमें कमेंट करेंगे। आज का क्लास कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही मज़ेदार वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अभी ग्रामर और बाकी है जो आपको मिलेगा नेक्स्ट वीडियो पे। आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय बाय।